कैसे आप सब आशाय वड़िया होंगे आज हम आपके साथ मिलके बनाने जा रहे हैं पीजा पास्त पीजा ब्रेट पीजा ब्रेट पीजा ब्रेट पीजा बनाने के लिए हमने दो स्लाइज ले लिए हैं ब्रेट के और उसमें डालने के लिए हमने नमक चिली फ्लेक्स यह है पीजा, हर्ब, और यह है, मिक्स, और गिनो, यह काली मिर्च, ब्लैक पेपर नहीं है, यह वाइट पेपर है, और इसमें सॉस टालने के लिए हमने यह लिए है, मैन्यूस, टमाटो सॉस, यह पास्ता सॉस है, यह चिली सॉस, और इसमें सबजियां डालने के लिए हमने लिए ह ये पीली शिमला मिर्च जो हमने इस तरह काटी है ये कौन है आपको आराम से मिल जाते है मार्केट में ये लाल शिमला मिर्च है ये भी आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगी ये हरी शिमला मिर्च है ये भी आपको मिल जाएगी और यह हम डाल रहे हैं बीन्स इससे भी टेस्ट बढ़िया आता है और भी आप सब्जिएं डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं और इसमें हमने लिए एक से डेट चपमच की करीब अमूल बटर आप इसकी जगे और कोई दूसरा बटर भी डाल सकते हैं और यह हमने चीज के ऐसे छोटे छोटे वाले ले लिए आप इसकी जगे स्लाइस भी ले सकते हैं अब इसमें हम देखिए यह नमक डाल देंगे नमक आप थोड़ा कम ही डालिएगा यह देखिए सारी सौस में मिक्स करके और यह साथ में हम थोड़ा सा चिली फ्लेक्स बचा लेंगे बाकी डाल देंगे और यह और गिनो यह भी हम थोड़ा सा बचा लेंगे ये mix herb ये भी हम थोड़ा सा बचा लेंगे ये white paper ये भी हम पूरा डाल देंगे जरा सा बचा लेंगे उपर से garnish करने के लिए अब इसको हम अच्छे से mix कर लेंगे sauce को ये देखे sauce हमारी बनके ready हो गई है और हम bread में मक्खन थोड़ा सा लगा के इसको एक तरफ से सेक लेंगे और हमने gas sim पर रखी है ताकि हमारी bread जले भी नहीं और हलकी सी सिक भी जाए बस देखे मक्खन melt हो गया इससे ज़्यादा हमें नहीं सेक नहीं क्योंकि अभी पीजा बनेगा तो उसमें वैसे ही already सिक जाएगी अब इधर इसमें हम क्या करेंगे यह जो हमने sauce बनाई हुई है इसको लगा देंगे जितनी आप अच्छे से लगाएंगे उतना ही टेस्ट इसका बढ़िया आएगा यह देखे अब इसी के उपर हम गार्निश कर देंगे इन सब सबजियों से जितनी अच्छी सबजियां आप डालेंगे जितनी जादा उतना ही यह बढ़िया बनेगा यह देखें कौन भी हम डाल देते हैं ताकि बच्चे कौन भी खुशों के खाते हैं यह देखें ज्चप्रखीं में लिक हाहिए अब इसी के उपर हम चीज डाल देपे और चीज जितना ज्यादा डालेंगे ईए्नाा ही बच्चों को पीजा टेश्टी लगेंगा यहाँ प्सक्राइब अब देखिए हमारा बेकोने के लिए ब्रेड हमारी पूरी रेडी हो गई है और इसमें तवे में हम थोड़ा सा मखन डाल दिए और गैस हम सिम्पे ही रखेंगे अब इसको रखके हम पांच मिनट ढख देंगे ताकि हमारा चीज भी अच्छा से मेल्ट हो जाए और गरम भी हो जाए यह देखिए इसमें उपर से हम चिली फ्लेक्स और गिनो यह देखिए उधर हमारा दूसरा सिक पहले वाला सिक रहा है इधर हमने उतनी ही देर में दूसर सेट कर दिया यह देखिए उपर जो हमने थोड़ी थोड़ी मसाले बचाए हुए थे चिली फ्लेक्स है वाइट पेपर है यह हमने उपर डाल दिया चीज और डालके सेट कर दिया यह अच्छे से ताकि हमारा दूसरा भी रेडी हो जाए वो बन जाएगा तो उसके बाद हम यह रख देंगे बन्ने के लिए यह देखिए यह रख देंगे र्ख यह रख देंगे यह अर इसको भी ढख lingu हम डख देंगे अब इसको हम आपको काट के दिखाते हैं ये देखे ब्रेट पीजा हमारा रेडी हो गया और बहुत ही टेश्टी बना है बहुत ही यम्मी एक्तम देखके मज़ा आ जाएगा और आप जल्दी से घरवे के पीजा बना सकते हैं बहुत ही आसानी से घर में ही बचिवी सब्जियों से अगर आपको हमारी इस तरी की बनाईवी रेश्पी पसंद आती है तो लाइक कर दीजेगा आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर दीजेगा कमेंट करके बताईएगा जरूर कि आपको हमारी इस तरी की बनाईवी रेश्पी किस तरह लगी बाबाई